नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग कुछ प्रश्नों का हल करें जो कि त्रिकोणमिति के परिचय पर आधारित है और ये सारे ही प्रश्न परीक्षा की दृष्टिकोण से भी बहुत ज्यादा जरूरी हैं। तो पहला प्रश्न जो हमारे पास है वो ये है कि यदि साइन ए और कॉस बी का योगफल एक है और एंगल ए, कोण ए का मान आपको 30 डिग्री दिया गया है और बी भी एक न्यून कोण है, तो एंगल बी का मान ज्ञात कीजिए। तो हमें यहाँ पे ये बताया गया है कि sine A plus cos B का मान एक है। तो यहाँ लिख लेते हैं कि प्रश्न में हमें क्या दिया गया है कि sine A plus cos B का मान एक है और ये हमें प्रश्न में दिया गया है। साथ ही प्रश्न में ये भी दिया गया है कि कोण ए का मान जो है वो 30 डिग्री है। तो यहाँ पे अगर हम इस दिए गए समीकरण में कोण ए का मान रख दें तो देखिए क्या होगा, साइन 30 डिग्री और कॉस बी का मान हमारे पास एक आ जाएगा। अब हमें ये पता है कि साइन 30 डिग्री का मान क्या होता है और मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आप अपने हाथ की उंगलियों को इस तरह फैला लें तो आप आराम से किसी भी न्यून कोण का मान निकाल सकते हैं। मेरा मतलब है साइन और कॉस किसी भी न्यून कोण का निकाल सकते हैं। तो अगर आप याद कर पाए तो यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ 30 डिग्री की, और अगर आप साइन निकालना चाहते हैं 30 डिग्री का तो आप रूट ले लें, जितनी भी आपके पास यहाँ पे उंगलियां नीचे आ रही हैं, मतलब आप अगर 30 डिग्री की बात कर रहे हैं तो 30 डिग्री वाली उंगली के नीचे आपके पास एक उंगली आ रही है, तो इसलिए साइन 30 डिग्री का मान कितना हो जाएगा, एक बटे दो।
तो यहाँ पे मेरे पास आ गया एक बटे दो प्लस कॉस बी बराबर एक। और यहाँ पे अगर मैं दोनों तरफ़ ही आधे को यानी एक बटे दो को घटा दूँ तो कॉस बी का मान आ जाएगा एक माइनस एक बटे दो और जो कि है आधा। तो यानी हमारे पास बी का मान वो है जिसके लिए कॉस बी का मान आधा आए। और आप यहीं से देख सकते हैं कि कॉस बी का मान आधा किसके लिए आएगा, इसके लिए आएगा क्योंकि यहाँ पे जो भी हमारे पास कॉस 60 होता है या कॉस कह लें 60 डिग्री का तो वो हम निकालते हैं जितनी भी हमारे पास उंगलियाँ ऊपर बची हैं और बटे दो। तो यहाँ पे आपको इससे पता चल गया कि जो आधा है यानी हाफ़ है वो किसका मान है, कॉस में अगर लें तो 60 डिग्री का। और इस तरह अगर हम दोनों तरफ़ समीकरण को देखें और मेल कराएँ तो हम कह देंगे कि बी का मान 60 डिग्री है। तो इस प्रश्न में अगर मैं कहूँ तो सबसे जरूरी चरण ये था कि आपको ये ध्यान हो कि न्यून कोण के लिए साइन और कॉस के मान क्या होते हैं और आप उसके लिए इस विधि का प्रयोग कर सकते हैं। आप इस तरह से छोटी उंगली से शुरू करते हुए जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ और नब्बे लिख लें। अगर आपको किसी भी कोण का साइन का मान निकालना है तो आप उस उंगली पे जाएँ और रूट ले लें जितनी भी आपके पास उंगलियाँ नीचे हैं, उस उंगली के नीचे हैं और बटे दो कर दें। और अगर आप कॉस सिक्सटी का मान निकालना चाह रहे हैं तो आप कर दें जितनी भी उंगलियाँ आपके पास ऊपर हैं और बटे दो। तो इस तरह से हमने यहाँ पे कॉस और साइन की सही मान रखकर जो यहाँ पे कोण मांगा गया था उसका मान ज्ञात कर लिया। चलिए आइए अगला प्रश्न देखते हैं। यदि tan A बराबर तीन बटे चार है तो एक बटे साइन ए प्लस एक बटे कॉस ए का मान ज्ञात करें। तो यहाँ पे हमें ये दिया गया है कि tan A का मान तीन बटे चार है। और आपको मैं बता दूँ कि अगर आप एक बार लाल बटे कक्का वाली विधि से ये याद करें कि हमारे पास साइन, कॉस और टैन में क्या अनुपात आता था, तो आपको याद आएगा कि अगर हम किसी भी कोण का टैन लेते थे तो वो एक समकोण के लंब बटे आधार के अनुपात के रूप में हमें मिलता था। तो अगर हम एक यहाँ पे समकोण त्रिभुज बना लें, तो अगर मैं यहाँ पे एक समकोण त्रिभुज बना लूँ और जिस न्यून कोण की यहाँ पे बात की जा रही है उसको ए यहाँ पे मान लूँ, तो इसका आशय ये हुआ कि यहाँ पे जो भी इस समकोण त्रिभुज का लंब है, लंब इस अगर बिंदु से हम देखेंगे तो लंब हो जाएगा BC। तो जो भी हमारे पास लंब है BC और जो भी हमारे पास आधार है AC, उसका हमें अनुपात कितना दिया गया है? BC बटे AC हमें दिया गया है तीन बटे चार। तो यदि मैं ये मान लूँ कि इन दोनों का ही उभयनिष्ठ जो है भाजक वो के है, तो हम ये कह सकते हैं कि B का जो लंबाई है जो B की वो हो जाएगी जो भी मात्रक आप लेंगे उसमें थ्री के। और इसी प्रकार आप कह सकते हैं कि जो AB की AC की लंबाई है वो जो भी आप मात्रक लेंगे उसमें हो जाएगी फोर के। अब आपके पास जब एक समकोण त्रिभुज की दो भुजाएँ पता चल गई तो यहाँ पे हम पाइथागोरस की मदद से तीसरी भुजा भी निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जो भी इस त्रिभुज का कर्ण है उसकी लंबाई का वर्ग बाकी दोनों भुजाओं की लंबाई के वर्ग के योगफल के बराबर होगा। तो इससे हमें पता चल गया कि ये आ गया 16 के स्क्वायर और ये आ गया 9 के स्क्वायर, जो कि बन गया 25 के स्क्वायर। और अगर हम यहाँ पे पूरे ही समीकरण में वर्गमूल ले लें तो ये आ जाएगा पांच के। तो इसका आशय ये हुआ कि ए बी का मान है पांच के। और जब हमें ए बी का मान यहाँ पे पता चल गया तो अब देखिए हमें किसका मान निकालना था। हमें मान निकालना था एक बटे साइन ए का और एक बटे कॉस ए का। और यहाँ से आप देख सकते हैं कि साइन क्या होगा, लंब बटे कर्ण। तो लंब यहाँ पे आ गया तीन के और कर्ण आ गया पांच के। और यहाँ पे आपको लेना है एक बटे कॉस ए और कॉस में है आधार जो कि चार के बटे कर्ण अगर हम ले तो पांच के, क्योंकि हम व्युत्क्रम ले रहे हैं तो यहाँ पे ये पांच के बटे तीन के आ जाएगा और ये भी पांच के बटे चार के आ जाएगा। और अगर हम यहाँ पे अब एलसीएम ले लें तो हमारे पास बारह के एलसीएम आ जाएगा और ये हो जाएगा बीस के और ये हो जाएगा पंद्रह के, जो कि हमारे पास आ जाता है पैंतीस के बटे बारह के। और यहाँ पे के और के जो है वो कट गया, तो हमारे पास जो उत्तर है वो आ गया पैंतीस बटे बारह, जो कि ही हमारा यहाँ पे सही उत्तर है। मैं आपको बताऊं यहाँ पे जो सबसे कॉमन मिस्टेक है जो बच्चे कर देते हैं परीक्षा में वो ये कि वो बीसी का मान सीधे तीन ले लेते हैं। यहाँ पे के जो उभयनिष्ठ है उसका प्रयोग करना भूल जाते हैं और जिस वजह से अंक जो है वो कट जाते हैं। आपको ध्यान रखना है कि जब भी हम किसी भी तरीके के अनुपात की बात करें, चाहे वो त्रिकोणमिति में अनुपात हो या कहीं पर भी कोई आपको अनुपात दिया गया है, तो वो आपको ये बता रहा है कि उभयनिष्ठ जो भी यहाँ पे भाजक था उसको हटाने के बाद आपके पास ये अनुपात बचा है।
अगर यहाँ पे हम ये कह रहे हैं कि इनकी दोनों ही लंबाइयों का अनुपात तीन बटे चार है तो इसका मतलब ये है कि ये तीन बटे चार मात्रक में भी हो सकती हैं, छह बटे आठ भी हो सकती हैं, फिर नौ बटे बारह भी हो सकती हैं। मतलब असलियत में जो भी इनके उभयनिष्ठ रहे होंगे उसके अनुसार इनकी जो एक्चुअल लंबाई है वो निर्भर करेगी किस पे कि क्या उभयनिष्ठ ऐसा था जो दोनों में कैंसिल हो गया। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है कि ये जो उभयनिष्ठ हमने यहाँ पे लिया ये बहुत ही जरूरी पद था इस पूरे ही प्रश्न का। चलिए आइए अगला प्रश्न देखें। यदि root three sine theta minus cos theta का मान शून्य है तो थीटा का मान ज्ञात करें। तो यहाँ पे हमसे फिर से कोण का मान पूछा गया है और दिया गया है कि, तो यहाँ लिख लेते हैं हम एक बार, दिया गया है कि root three sine theta minus cos theta जो है वो शून्य के बराबर है। और अगर हम यहाँ पे पूरे ही समीकरण में कॉस थीटा ऐड कर दें तो हम ये कह सकते हैं कि रूट थ्री साइन थीटा जो है वो कॉस थीटा के बराबर है, क्योंकि आप देख रहे हैं अगर हमने बाईं तरफ कॉस थीटा ऐड किया तो कैंसिल हो जाएगा और दाईं तरफ zero plus cos theta cos theta हो जाएगा। अब ऐसा करते हैं कि पूरे ही समीकरण में हम एक बार साइन थीटा से डिवाइड कर देते हैं, भाग कर देते हैं, तो बाईं तरफ साइन थीटा हट गया और दाईं तरफ ये कॉस थीटा बटे साइन थीटा हो गया। और आपको पता है कि कॉस थीटा बटे साइन थीटा जो है वो क्या होता है, वो होता है कॉट थीटा। और क्योंकि मुझे कॉट थीटा में ज्यादा आराम नहीं मिलता इस तरीके के समीकरण को हल करने में, क्योंकि मुझे जो यहाँ पे मेन तीन अनुपात हैं साइन कॉस और टैन, उसमें ज्यादा आसानी से प्रश्न हो जाते हैं, तो ऐसा करते हैं दोनों तरफ हम इनका व्युत्क्रम ले लेते हैं, तो एक बटे रूट तीन हो जाएगा और अगर हम यहाँ करेंगे तो एक बटे कॉट थीटा आ जाएगा। और क्योंकि मुझे पता है कि एक बटे कॉट थीटा जो है वो टैन थीटा है, तो इसलिए मुझे पता चल गया कि टैन थीटा क्या आ रहा है, एक बटे रूट तीन। अब मुझे एक बार ये ध्यान करना है कि कौन सा ऐसा न्यून कोण है जिसके लिए मुझे टैन थीटा की वैल्यू एक बटे रूट तीन मिलती है। तो मुझे ये बात बहुत अच्छे से पता है कि अगर मैं ऊपर और नीचे दोनों में ही दो से भाग दे दूं तो मुझे यहाँ पे ये जो मिल रहा है वो साइन थीटा होगा और ये जो मिल रहा है वो कॉस थीटा होगा। और इसके लिए मेरे पास एक बहुत ही अच्छी विधि है जो कि मुझे अपने बाएं हाथ को उपयोग करके यहाँ पे इस्तेमाल करनी है। यहाँ से मैं शून्य लिखती जाऊं, ये तीस लिखती जाऊं, ये इसके बाद पैंतालीस लिखती जाऊं, फिर मैं साठ लिखती जाऊं और अंत में मैं नब्बे लिखती जाऊं, तो आप ये देख सकते हैं कि कौन सा ऐसा थीटा है जिसके लिए मेरे पास साइन जो है वो आधा आ रहा है और आप देखेंगे कि उसी थीटा पे मेरे पास कॉस जो है वो रूट तीन बटे दो आएगा। तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं यहाँ पे इस उंगली को देखूँ तो इसके नीचे एक उंगली ही है तो रूट एक बटे दो जो है मेरे पास साइन तीस डिग्री की वैल्यू आ गई। और यहीं पे अगर मैं देखूँ तो कॉस तीस डिग्री की वैल्यू कितनी आ जाएगी? रूट में हम लिखें जितनी भी उंगलियाँ ऊपर थी, यानी कि तीन बटे दो। तो यहाँ पे ये बात सही बैठ रही है कि अगर मैं यहाँ पे थर्टी डिग्री या फिर कह लूँ तीस डिग्री की बात करूँ तो ये ही मुझे सही अनुपात दे देगा एक बटे रूट तीन का, और यहाँ से मुझे पता चल गया कि ये जो है वो तीस डिग्री की बात की जा रही है, जिससे हम ये कह सकते हैं दोनों तरफ़ कंपेयर करके कि थीटा जो है वो तीस डिग्री है। अगर आपको ये बात यहाँ पे ध्यान है कि एक बटे रूट तीन टैन तीस डिग्री की वैल्यू है तो उससे अच्छी कोई बात हो ही नहीं सकती। आप सीधे वहाँ पे लिख दीजिए कि हमें पता है कि एक बटे रूट तीन टैन तीस डिग्री की वैल्यू है और दोनों तरफ़ मेल करा के हम थीटा तीस डिग्री निकाल सकते हैं। मैंने आपको ये चरण इसलिए बताया कि कई बार ऐसा होता है कि हमें जो मान है उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है और क्योंकि हमारा बायां हाथ तो हमेशा ही हमारे पास उपलब्ध रहेगा तो इस तरीके से आप ऊपर और नीचे दोनों तरफ़ दो से भाग दे करके ये कोशिश कर सकते हैं निकालने की कि साइन का ऐसा कौन सा न्यून कोण है जिसके लिए हमारे पास उसका मान आधा आता है। और क्योंकि हम बिल्कुल आराम से देख सकते हैं कि हमारे पास अगर नीचे से दूसरी उंगली हम लेंगे तो ही हमारे पास नीचे एक उंगली बचेगी, जिससे रूट एक बटे दो जो कि आधा है हमारे लिए साइन का मान हो जाएगा और इसलिए हमारे पास ये साइन जो है वो थर्टी हो जाएगा और यहीं से हमको जो ये न्यून कोण है वो थर्टी डिग्री मिल जाएगा। तो इस तरह से हमने इस प्रश्न का भी हल कर लिया और हमारे पास जो कोण है वो तीस डिग्री आ गया। चलिए आइए इसके बाद एक और प्रश्न हल कर लेते हैं। साइन ए, कॉस ए और टैन ए को सेक ए के पदों में लिखें। तो बहुत ही रोचक प्रश्न और बहुत ही ज़्यादा परीक्षा में पूछे जाने वाला प्रश्न है ये, जहाँ पे हमें साइन ए, कॉस ए और टैन ए को सेक ए के पदों में लिखना है। तो एक बार हम ये देख लेते हैं कि इस प्रश्न में असल में तीन भाग हैं कि आपको देखना है कि साइन ए को आप सेक ए के पद में कैसे लिख सकते हैं, कॉस ए को आप सेक ए के पद में कैसे लिख सकते हैं और टैन ए को आप सेक ए के पद में कैसे लिख सकते हैं। तो साइन ए को हम लिख सकते हैं root of sine square A. हम किसी भी चीज़ को उसके वर्ग का वर्गमूल कह सकते हैं। और क्योंकि हमें ये पता है सर्वसमिका से, त्रिकोणमिति की सर्वसमिका से कि साइन स्क्वायर ए और कॉस स्क्वायर ए का जो योग है वो एक होता है, इसलिए यहाँ से हमें पता चल गया कि साइन स्क्वायर ए को हम एक माइनस कॉस स्क्वायर ए कह सकते हैं। तो यहाँ से मैं साइन स्क्वायर ए की जगह यहाँ पे स्थापित कर दूँ, ये जो मान आया one minus cos square A. और one minus cos square A करने का कारण ये था कि मुझे मालूम है कि जो कॉस ए है और सेक ए है उनके बीच में व्युत्क्रम का संबंध है। तो इस तरह से मुझे वन माइनस एक बटे सेक ए का स्क्वायर मिल जाएगा। और चलिए आइए इसको थोड़ा और आगे हल कर लेते हैं, जिससे ये मुझे मिलेगा one minus one over sec square A. और थोड़ा और हल कर लेते हैं, जिससे ये मुझे मिल जाएगा sec square A minus one बटे सेक स्क्वायर ए। तो ये मेरे पास किसका उत्तर आ गया कि साइन ए का मान सेक ए में क्या होगा। इसके बाद आइए दूसरा भाग यहाँ पे देखें, जहाँ पे कॉस ए के लिए कहा गया था। तो कॉस ए के लिए तो हमें पता ही है कि कॉस ए जो है वो सेक ए का व्युत्क्रम होता है। तो हमारे पास दूसरे भाग के लिए बहुत ही आसानी से इसका हल आ गया। अब तीसरे भाग की ओर हम बढ़ते हैं। तो ये पहला भाग था जिसको मैंने पीले रंग से लिखा, दूसरा भाग जिसको मैंने गुलाबी रंग से लिखा, और तीसरे भाग के लिए आइए मैं जो हल है वो नीले रंग से लिख देती हूँ। तो tan ए को मुझे लाना है फिर से किस रूप में, सेक ए के रूप में। तो ऐसा करते हैं कि यहाँ पे मैंने साइन ए और कॉस ए दोनों का ही मान सेक ए के रूप में निकाल लिया है और tan ए को हम इन दोनों का अनुपात कह सकते हैं, तो ऐसे लिख लें। साइन ए के लिए जो मैंने यहाँ पे निकाला वो लिख लेते हैं। तो यहाँ पे आ गया sec square A minus one और यहाँ पे फिर सेक स्क्वायर ए, जिसको हम अगर हल करें, हाँ, और इसको मुझे भाग देना था कॉस ए से जो कि है एक बटे सेक ए। अब अगर हम इसको हल करें तो हमारे पास आ जाएगा sec square A minus one, और अगर हम वर्गमूल लेंगे सेक स्क्वायर ए का तो ये सेक ए है, और हमारे पास यहाँ पे भाग में आ रहा था एक बटे सेक ए। तो अगर हमारे पास भाग में एक बटे सेक ए आ रहा है तो हम क्या कर सकते हैं कि इसको ऊपर व्युत्क्रम कर देंगे, तो जिससे हमारे पास ये सेक ए यहाँ पहुंच जाएगा और अब हम इसे यहाँ से हटा देते हैं। तो मेरे पास यहाँ से सेक ए जो है हट के ऊपर पहुंच गया, तो ये सेक ए यहाँ से हट गया और यहाँ पे भाग में मेरे पास सिर्फ एक ही बचा हर में, तो उसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। और अब आप देख सकते हैं कि ये सेक ए और ये सेक ए आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो मेरे पास उत्तर क्या आ गया कि tan ए जो है वो सेक ए के पदों में root over sec square A minus one होता है। तो तीन उत्तर जो मेरे पास आ गए तीन अलग अलग भागों के, वो पहले भाग का ये, दूसरे भाग का ये और तीसरे भाग का ये। चलिए आइए एक और प्रश्न करते हैं। और अब जो हमें प्रश्न दिया गया है वो है, सिद्ध कीजिए कि sec x plus tan x और वन माइनस साइन एक्स का गुणनफल cos x के बराबर होता है। तो हम इस प्रश्न को हल करने के लिए क्या करेंगे कि बाईं तरफ वाले पदों से चलेंगे, या कह लें बाईं तरफ वाली अभिव्यक्ति से चलेंगे और दाईं तरफ वाली अभिव्यक्ति पे आने का प्रयास करते रहेंगे।
तो यहाँ पे मुझे जो दिया गया था वो था सेक एक्स और tan x का जो भी योगफल है उसका हम गुणनफल ले रहे हैं वन माइनस साइन एक्स से। तो आइए प्रयास करें कॉस एक्स की ओर पहुँचने के लिए, और इसलिए मैं सारे ही पदों में जहाँ भी पॉसिबल होगा कॉस एक्स लाऊँगी। तो सेक एक्स को हम कॉस एक्स का व्युत्क्रम कह सकते हैं, tan x को हम साइन एक्स और कॉस एक्स का अनुपात कह सकते हैं, और फिर ये हमारे पास वन माइनस साइन एक्स आ गया। अब आप देख सकते हैं कि पहले वाले पदों में से मेरे पास कॉस एक्स जो है वो उभयनिष्ठ है और एलसीएम भी वही हो जाएगा क्योंकि उसके सिवा कोई और पद नहीं है। तो मेरे पास यहाँ पे न्यूमरेटर में वन प्लस साइन एक्स बच जाएगा और साथ में वन माइनस साइन एक्स तो मेरे पास ऑलरेडी था ही। अब अगर हम इन दोनों पदों का यहाँ पे गुणनफल लें तो हम एक सर्वसमिका का इस्तेमाल कर सकते हैं, बीजगणितीय सर्वसमिका का इस्तेमाल कर सकते हैं कि अगर हमारे पास दो पदों का जो अंतर है और जो योगफल है उसका अगर हम गुणनफल लेंगे तो हमें मिल जाएगा दोनों के वर्गों का अंतर। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं one square minus sine square x और यहाँ पे हर में हमें मिलेगा कॉस एक्स। अब देखिए one minus sine square x को हम क्या लिख सकते हैं, तो वन का स्क्वायर क्योंकि वन ही होता है तो यहाँ पे मैं इसको हटा देती हूँ। और आपको त्रिकोणमिति की एक सर्वसमिका पता है जिसमें हम ये जानते हैं कि साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स का जो योगफल है वो एक होता है। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं अब इस चरण में कि वन जो है वो sine square x plus cos square x होगा और यहाँ पे माइनस साइन स्क्वायर एक्स हमारे पास पहले से ही था, और इस वजह से आप देख सकते हैं कि ऊपर साइन स्क्वायर एक्स और साइन स्क्वायर एक्स जो है वो कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आएगा कॉस स्क्वायर एक्स बटे कॉस एक्स। और यहाँ पे कॉस स्क्वायर एक्स और कॉस एक्स हम इस तरह से कैंसिल कर देते हैं तो ये आ जाएगा कॉस एक्स, जो कि हमारे पास दाईं तरफ दिए गए अभिव्यक्ति जो कि सिर्फ कॉस एक्स है उसके बराबर हो गया। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि सिद्ध हो गया। बहुत ही अच्छा प्रश्न था। हर पद पे हमें ये ध्यान रखना है, हर चरण में हमें ये ध्यान रखना है कि हमारे पास हमें जो दाईं तरफ पे पद चाहिए वो क्या है। हम मेल कराते रहे और उसकी तरफ बढ़ते रहे। कुछ जरूरी चरण जो यहाँ पे हमने किए वो था इस अभिव्यक्ति का इस्तेमाल या कह लें कि इस सर्वसमिका का इस्तेमाल, और दूसरा इस त्रिकोणमिति की सर्वसमिका का इस्तेमाल। चलिए आइए एक और प्रश्न कर लेते हैं। सिद्ध कीजिए वन प्लस सेक ए और भाग सेक ए से साइन स्क्वायर ए और वन माइनस कॉस ए इन दोनों के अनुपात के बराबर है। तो फिर से हम अपना जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो यही यूज करेंगे कि बाईं तरफ दिए गए जो पद हैं या बाईं तरफ जो हमारे पास दिया गया यहाँ पे अभिव्यक्ति है उसको हल करेंगे और दाईं तरफ मिलने वाली अभिव्यक्ति की ओर बढ़ते चलेंगे।
तो क्योंकि हमारे पास दाईं तरफ़ साइन ए और कॉस ए है तो एक अच्छा चरण ये होगा कि हम इनको जो है वो कॉस ए में बदल लें। तो ये हो गया one plus one upon cos A और ये हमारे पास न्यूमरेटर आ गया और डिनोमिनेटर में भी वन अपॉन कॉस ए आ जाएगा। फिर आप ये देख सकते हैं कि अगर मैं एलसीएम ले लूँ ऊपर तो ये हो गया कॉस ए और ये हो जाएगा वन प्लस कॉस ए और मेरे पास डिनोमिनेटर में आ रहा है one divided by cos A जो कि ऊपर आके बन जाएगा सिर्फ़ कॉस ए। तो यहाँ पे मेरे पास आ गया वन प्लस कॉस ए। सिर्फ़ इतना ही पद मेरे पास बचा, जबकि मुझे दाईं तरफ़ चाहिए एक हर जिसमें वन माइनस कॉस ए है। तो क्योंकि मुझे हर चाहिए और यहाँ पे मेरे पास हर एक ही है तो हर चाहने के लिए मैंने वो ही हर को यहाँ पे गुणन कर दिया। अब क्योंकि मैंने यहाँ पे गुना किया है किससे? हर से तो मुझे यहाँ पे ऊपर भी उसका यहाँ पे गुणनफल लेना ही पड़ेगा, क्योंकि हम कोई भी जो भी यहाँ पे व्यक्ति है उसको खुद से तो नहीं बदल सकते। और उसको परस्पर रखने के लिए हमें जो भी यहाँ पे गुणनफल लेना है, वो डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर दोनों में ही लेना पड़ेगा। तो डिनोमिनेटर में तो क्योंकि एक से ही गुणनफल था तो वो यही रह गया। मगर आप देख सकते हैं कि न्यूमरेटर में हमारे पास आ गया वन प्लस कॉस ए और वन माइनस कॉस ए का गुणनफल। और हमें मालूम है अभिव्यक्ति से, बीजगणितीय सर्वसमिका से कि अगर आपके पास दो चीज़ों का अंतर और दो चीज़ों का योगफल और उनका गुणनफल दिया है तो वो उन दोनों के वर्गों के अंतर के बराबर होता है। तो यहाँ पे हम अब ये कह सकते हैं कि ये आ जाएगा एक का वर्ग और कॉस ए का वर्ग और इसके अंतर के बराबर। और हमें मालूम है कि एक का वर्ग तो एक ही है तो अगर हम इसको सिर्फ़ एक भी रहने दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसके बाद हम एक त्रिकोणमिति की सर्वसमिका का प्रयोग करेंगे, जिसमें हमें यह पता है कि किसी भी एक कोण के लिए साइन स्क्वायर ए और कॉस स्क्वायर ए का जो योगफल है वो एक होता है। तो यहाँ पे क्योंकि मुझे दिख रहा था कि दाईं तरफ़ जो हमारे पास अभिव्यक्ति है उसमें साइन स्क्वायर है न्यूमरेटर में तो मैंने कोशिश करी कि मैं यहाँ पे साइन स्क्वायर ए ले आऊँ और अगर मैं वन की जगह पे sine square A plus cos square A रख दूँ तो देखिए क्या होगा, मेरे पास पहले से माइनस कॉस स्क्वायर ए था यहाँ पे और डिनोमिनेटर में तो वन माइनस कॉस ए ही होगा। तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों जो है आपस में कट गए और हमारे पास बचा sine square A divided by one minus cos A, जो कि हमारे पास जो दाईं तरफ़ दिया गया पद है वो ही है और हम कह सकते हैं कि ऐसे सिद्ध हमने कर दिया। तो बहुत ही रोचक प्रश्न था ये। एक बिंदु पे आके तो हमें ये लगा, एक चरण पे आकर के तो हमें ये लगा कि हमारे पास सिर्फ़ एक छोटा सा पद बच रहा है और इससे हम कैसे दाईं तरफ़ वाला इतना बड़ा पद लेके आएँगे। परंतु हमने हर पद पे, हर चरण पे यही सोचा कि हम कैसे जो दाईं तरफ़ दिया गया पद है उसकी तरफ़ पहुँचे और इसीलिए हम इस तरीके के चरणों को करते गए और आखिरी में हमारे पास ये सिद्धिकरण यहाँ पे हो गया। चलिए आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं।
सिद्ध करें कि वर्गमूल अगर हम लें इस अनुपात का वन प्लस साइन ए और वन माइनस साइन ए तो सेक ए और टैन ए के योगफल के बराबर आएगा। और फिर से ऐसा करते हैं कि हम बाईं तरफ़ से करना शुरू करते हैं हल और दाईं तरफ़ की ओर पहुँचेंगे। तो सबसे पहला तो ये बात है कि हमको बाईं तरफ़ एक वर्गमूल मिल रहा है और दाईं तरफ़ तो वर्गमूल जैसा कुछ नहीं नज़र आ रहा। तो ऐसा करते हैं कि इसमें सबसे पहले जो हमारे पास यहाँ पे हर है, उसका जो विपरीत यहाँ पे चिन्ह लेकर के ऊपर और नीचे जो है गुणनफल कर देते हैं। तो हो सकता है कि कुछ हमें हल मिले और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऊपर हमारे पास जो है एक वर्ग मिल जाएगा वन प्लस साइन ए का पूर्ण वर्ग हो गया और नीचे हमारे पास फिर से एक अभिव्यक्ति बन गई जो कि a प्लस बी और a माइनस बी के रूप में है। तो अगर आपके पास a प्लस बी और a माइनस बी का गुणनफल आता है तो ये क्या हो जाता है? दोनों ही पदों के वर्ग के अंतर के बराबर। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि हमें यहाँ पे one square minus sine square A मिल जाएगा और वन स्क्वायर तो वन ही होता है, इसलिए हम इसको ऐसे ही रहने दे सकते हैं। और आप न्यूमरेटर में देख सकते हैं कि आपको एक पूर्ण वर्ग का वर्गमूल मिल रहा है तो हम उसको वर्गमूल चिन्ह के बाहर ला सकते हैं इस तरीके से। और फिर से हम एक अभिव्यक्ति का प्रयोग करेंगे जहाँ पे हम ये देखते हैं कि one minus sine square A जो है वो कॉस स्क्वायर ए है। कैसे? क्योंकि हमें पता है कि sine square A plus cos square A जो है वो वन है। तो अगर हम कॉस स्क्वायर ए की बात करें तो ये जो है वो यहाँ चला जाएगा और one minus cos sine square A बन जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करें कि इस चरण में इसको लिख लें कॉस स्क्वायर ए और ये अभी भी ध्यान रखिए कि वर्गमूल चिन्ह के अंदर ही है। और फिर से हम अपना यही कॉन्सेप्ट लगाते हैं कि अगर हम वर्गमूल ले रहे हैं किसी पूर्ण वर्ग का तो हमारे पास वो ही बच जाएगा। और क्योंकि अब हमारे पास एक ही हर है और दो पद हैं ऊपर तो आइए इसको इस तरह से विभाजित कर लें और हमारे पास ये बन जाएगा। और एक बटे कॉस ए क्या होता है? कॉस ए का व्युत्क्रम है सेक ए और साइन ए बटे कॉस ए क्या होता है? टैन ए। तो यही अभिव्यक्ति तो हमको दी गई थी दाईं तरफ़ और इसलिए हम कह सकते हैं कि सिद्ध हो गया। तो हमने क्या जो चरण थे वो यहाँ पे फॉलो किए, वो ये कि दी गई जो अभिव्यक्ति थी उसमें बाईं तरफ़ हमने देखा कि वर्गमूल मिल रहा है, परंतु दाईं तरफ़ कोई वर्गमूल नहीं है। तो इसलिए हमने सबसे पहले यहाँ वर्गमूल चिन्ह को हटाने का प्रयास किया और जो भी हमारे पास यहाँ पे हर था, वहाँ पे हमारे पास जो भी चिन्ह था उसके ऑपोजिट हमने ऊपर नीचे यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया। इससे हमें फ़ायदा ये हुआ कि जो न्यूमरेटर था उसका तो वर्गमूल चिन्ह हट गया और डिनोमिनेटर का भी हट गया, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास इस बीजगणितीय अभिव्यक्ति के उपयोग से one minus sine square A बन गया, जो कि कॉस स्क्वायर ए के बराबर है। और फिर जब हमने उसका वर्गमूल लिया तो कॉस ए ही हो गया।
अंत में हमने देखा कि यहाँ पे तो हमारे पास दो पद आ रहे थे तो यहाँ पे हमने इसको विभाजित कर लिया तो एक बटे कॉस ए प्लस साइन ए बटे कॉस ए आ गया। अब व्युत्क्रम कॉस ए का सेक होता है और साइन ए बटे कॉस ए जो है वो टेन ए होता है, इसलिए हमारे पास यही अभिव्यक्ति यहाँ पर सिद्ध होकर के आ गई। मुझे आशा है कि मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।